नमस्कार दोस्तों, मैं हूं NAMRATA BHADAURIAIndian YouTuber और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों, क्या आप भी परेशान हैं अपने गले के दर्द से, गले के खराश से, या फिर आपके गले में कफ जम गया है, आपकी छाती में बलगम जम गया है, या फिर आपके नाक बंद है, या फिर आपको खांसी आती है? यदि हाँ तो ये वीडियो पूरा देखना। इस वीडियो को अगर आपने देख लिया तो आज से ही आपको पूरा आराम मिल जाएगा आपकी खांसी में। आपकी खांसी जड़ से ख़त्म हो जाएगी। अगर आपके बलगम भी जमा होगा तो बलगम भी सारा पिघल करके निकल जाएगा। और दोस्तों, अगर आपको जुकाम भी हो गया है ना तो उसमें भी फ़ायदा मिलेगा। तो सबसे पहले हमें सामग्री यहाँ पर लेना है दोस्तों, हम लेंगे काली मिर्च। काली मिर्च आप सभी लोग जानते हैं कि खांसी वगैरह में कितना आराम देता है और ये काली मिर्च आपके कफ को पिघलाने में भी मदद करेगा और गले की खराश को ख़त्म करेगा, साथ ही साथ बैक्टीरिया को भी ख़त्म करेगा। तो हम क्या करेंगे, 10 से 15 काली मिर्च ले लेंगे और इस तरीके से कूट करके इसका पाउडर हम बना लेंगे। दोस्तों, वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों में शेयर कर देना। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को कर लेना सब्सक्राइब। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे काली मिर्च का पाउडर बन गया है। आप मार्केट का पाउडर यूज ना करें, आप इसी तरीके से कूट करके या फिर मिक्सी से इस पाउडर को बना लीजिए। तो यहाँ पे मैंने काली मिर्च का पाउडर बना लिया है। अब इसके बाद में हमें लेना होगा दोस्तों ये लेमन यानी कि नींबू। अब आप सोच रहे होंगे कि खांसी के लिए नींबू, हाँ दोस्तों, ये नींबू हमें लेना बहुत ज़रूरी है। तो नींबू को मैंने यहाँ पे थोड़ा सा ऊपर से कट कर दिया है, इसका छिलका हटा दिया है थोड़ा सा, और अब इसको हम चार कली में कट कर लेंगे। कली हमें इसकी अलग-अलग नहीं करना है, यानी कि इसको जुड़े रहने देना है, पूरा नहीं कट करना है, बस इसकी चार फांकों में हमें निशान लगाना है। तो आप देख सकते हैं ये चार कली बन चुकी हैं, यानी कि कट चुकी हैं। अब हम क्या करेंगे दोस्तों, ये जो नींबू होता है इसमें होता है विटामिन सी। विटामिन सी के गुणों से ये भरपूर होता है और इसमें टी ऑक्सीडेंट के गुण भी होते हैं। ये हमारे गले में एलर्जी और सूजन को ख़त्म करता है, साथ ही साथ बैक्टीरिया को मारता है, विषाक्त चीज़ों को बाहर करता है। अब हम क्या करेंगे, इस नींबू में डाल देंगे काली मिर्च का पाउडर, यानी 3 से 4 चुटकी हम इसमें डालेंगे काली मिर्च का पाउडर, चारों कली में, चारों फांकों में। अब इस तरीके से हम भर देंगे 3 से 4 चुटकी इसमें काली मिर्च। और इसके बाद में अब इसमें हम डालेंगे दोस्तों ये है सेंधा नमक। सेंधा नमक मतलब व्रत वाला नमक। अगर आपके पास में ये व्रत वाला नमक नहीं है तो इसकी जगह पर आप ब्लैक सॉल्ट ले सकते हैं, यानी कि काला नमक भी ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हम क्या करेंगे, इसमें वही यानी बराबर क्वांटिटी में 2 से 3 चुटकी हम इसमें सेंधा नमक भी भर देंगे इस तरीके से चारों फांकों में। ये देखिए इस तरीके से हम डाल देंगे और डाल करके थोड़ा सा हम और डाल देंगे इसमें। और डाल करके अब हम क्या करेंगे, ये जो नींबू को जो टॉप मैंने यहाँ पे काटा था उसको मैंने फेंका नहीं है, अब इसको क्या करें, थोड़ा सा मिक्स कर देंगे, नमक को और काली मिर्च को और नींबू को हिला करके मिक्स कर देंगे। अब इसका जो टॉप मैंने काटा था, जो छिलका इसका निकाला था, अब इसको हम क्या करेंगे, वापस से इसी में रख देंगे ऊपर से, और इसको 5 मिनट के लिए कटोरी में ढक करके इस नींबू को हम रख देंगे, यानी कि 5 मिनट तक इस नींबू को आप रेस्ट करने दें। दोस्तों काली मिर्च, नींबू और नमक का मिश्रण एक साथ लेने से सर्दी और कफ में राहत प्रदान में होती है। इसके सेवन से खांसी में आराम मिलता है, साथ ही साथ आपके गले की एलर्जी खत्म होगी और श्वास नली की सूजन खत्म होगी। तो अब आप इसको खाएंगे कैसे, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे 5 मिनट हो चुका है। तो अब आप इसको कैसे खाएंगे, इसको आपको लेना है, यानी कि कुछ नाश्ता कर लें, खाली पेट बिल्कुल ना लें। सुबह आप नाश्ता कर लें और नाश्ते के बाद में आप इसकी एक फांक लीजिए, यानी कि एक कली लीजिए और मुंह में डाल करके इसका सारा जूस धीरे-धीरे चूसिएगा। ये घुल घुल के जब अंदर जाएगा आपको तो आपकी धीरे धीरे एलर्जी ख़त्म करेगी। खांसी में तो अगर आपको आ रही है, खराश हो रही है, तो then there आराम देगा ये नींबू की एक फांक। इसको आप ज़रूर ट्राई करना। इस नुस्खे से आपको कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होगा और कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। इसको आप ज़रूर ट्राई करना। ये बिल्कुल सिंपल सा नुस्खा है। और इसका जो नींबू का छिलका था वो मैंने इसको फेंक दिया है। अब आपको क्या करना है, इसको आपको नाश्ते के बाद में एक कली ले लेनी है और फिर आपको दूसरी कली लेनी है दोपहर में खाना खाने के बाद में, और फिर शाम को लेना है एक कली और फिर एक कली रात में लेना है। बस आप इतना कर लेना। रात का मतलब खाना खाने के बाद में आपको एक कली ले लेनी है, यानी कि चारों फाकों को आप धीरे-धीरे चूसेगा और इसका रस जाने दीजिए धीरे-धीरे, और आप देखना आपकी खांसी या फिर आपके गले में एलर्जी है, जुकाम है या फिर आपके कफ जमा है, जो भी प्रॉब्लम है, सूजन है, सारा गायब हो जाएगा। यानी कि आपके जो कफ है वो पिघल करके बाहर निकल आएगा। जो इसमें मैंने नमक यूज किया है वो कफ को पिघलाता है। तो आप इसको ज़रूर ट्राई करना, नुस्खा बहुत अच्छा है। अब कुछ भाई बहन ऐसे होते हैं कि इस तरीके से नींबू को नहीं चूस सकते हैं डायरेक्ट, क्योंकि उनके दांत खट्टे हो जाएंगे। तो आप जैसे नहीं खा सकते इस तरीके से, तो आप क्या करें, गुनगुना पानी लीजिए और गुनगुने पानी में इस नींबू को निचोड़ लीजिए और नींबू यानी कि नींबू का जूस डाल दीजिए। और फिर आप क्या करें, उसमें काला नमक डाल दें या फिर ये व्रत वाला नमक डाल दें, और उसके बाद में ये जो काली मिर्च है ये काली मिर्च डाल दें 2 से 3 चुटकी, और 2 से 3 चुटकी काला नमक या फिर व्रत वाला नमक डाल दें और उसको धीरे-धीरे पी जाइए, बस उससे भी फ़ायदा मिल जाएगा आपको। तो इसके मैंने आपको 2 तरीके बता दिए हैं, आपको जैसे अच्छा लगे वैसे आप कर लीजिए और आप देखना आपकी खांसी कैसे छूमंतर होती है और कैसे आपका कफ, एलर्जी, सूजन सब खत्म हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, दोस्तों शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करें। मैं आपके साथ नए नुस्खे के साथ तक के लिए नमस्कार।